हलो फ्रेंड्स मैं हूँ मुस्कान और मेरे चैनल पर आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है आज के प्रोग्राम में मैं आपको एक बहुती स्पेशल हेर ओयल बनाना सिखाऊंगी और मैं आपको 10 टिप्स बताऊंगी बाल लंबे करने के तो मेरा प्रोग्राम एंड तक दरूर देखिएगा तो सबसे पहले हेर ओयल के लिए हमको चाहिए सेसमी सीड ओयल सेसमी सीड ओयल बालों की रूट्स को नरिश्मेंट प्रोवाइड करेगा और उनमें बहुती अच्छे से आटो मसाज करेगा नेक्स हम लेंगे कोकोनाट ओयल कोकोनाट ओयल बहुती अच्छा होता है बालों के लिए नेक्स हम लेंगे सुहागा सुहागा फिट करी जैसा होता है देखने में और ये बालों से डैंडर्फ को बिल्कुल गायब कर देता है नेक्स हम लेंगे कलॉंजी कलों जी छोटे छोटे से ब्लाक सीड्स होते हैं ये बालों के लिए बहुत ही जादा फायदेमंद हैं ये सर में जाकर थोड़ी सी गर्माहट पैदा करते हैं और आपका ब्लड फ्लो इंप्रूव करते हैं तो सबसे पहले हम लोग एक ग्लास बोल लेंगे और उसमें हम डालेंगे दो चम्मच कोकोनट ओयल ये कोकोनट ओयल बालों के लिए बहुत ही जादा हेल्दी होता है सर्दी हो या गर्मी आप हर मौसम में कोकोनट अपने बालों में लगा सकते हैं ये roots को बहुत ही जादा अच्छे से जान डाल देता है उनमें नेक्स हम लेंगे sesame seed oil इसमें हम तीन चम्मच sesame seed oil मिलाएंगे ये coconut oil के साथ मिल करके आपके बालों में बहुत ही अच्छी shine लेकर के आता है और बहुत ही अच्छी से nourishment प्रोवाइड करता है ये बालों की roots में जाकर के उनको auto massage करता है जिससे कि आपकी hair growth fast हो जाती है नेक्स हम लेंगे कलॉंजी ये black seeds होते हैं जब आप इसे oil में डाल देते हैं तो उसके बाद इनका जो अंदर से special oil निकल के आता है ये बालों की roots के लिए बहुत ही ज़्यादा healthy होता है नेक्स हम लेंगे सुहागा या borax powder ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदे मंद है क्योंकि ये बालों में जाकर के सारी itchiness खतम कर देता है अगर आपको scalp की कोई बिमारी है तो वो उसको पूरी जड़ से खतम कर देता है और dandruff का नामों निशान हटा देता है इस mixture को आप धूप में एक दिन के लिए रख दीजिए और उसके बाद ये hair oil ready to use है आप इसको चान करके store कर सकते हैं ये मैंने one time का बनाया है आप इसी को increase करके एक महीने का बना सकते हैं अब मैं आपको 10 tips बताऊंगी जिसे कि आप अपने बाल healthy और लंबे कर सकते हैं सबसे पहले आप shampoo अच्छी quality का use करें herbal shampoo बालों के लिए best माना जाता है आप घर में shampoo बना है और उसको अराम से store कर दें और जब ज़रूरत हो तब उसे use करें बालों को baby shampoo से भी आप दो सकते हैं क्योंकि वो भी shampoo mild होता है और बालों को नुक्सान नहीं पहुचाता है next आप अपने बालों को बहुत जल्दी जल्दी wash ना करें ज़्यादा जल्दी wash करने से बाल ज़्यादा तूटते हैं जादी देड़ तक अगर आप shower लेते हैं तो उससे भी बाल ज्यादा तूटते हैं आप आप बालों को जब रब करें तो बहुत जोड़ से रब ना करें क्योंकि उससे भी बाल जढ़ने शुरू हो जाते हैं आप अपने बालों को regularly moisturize करें चाहे आप उस पर hair pack लगाएं या आप उस पर hair oil लगाएं आप अपने बालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और जब आप बालों में तेल लगा लें तो उनको अच्छे से बांध लें क्योंकि जब बाल खुले होते हैं तो उनमें dryness होने की ज़्यादे chances होते हैं जब आप पानी से नहा रहे हैं तो आप पानी का temperature ज़्यादा गरम या ज़्यादे ठंडा ना करें क्योंकि उससे भी बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है आप एक mild temperature पर ही अपने बालों को wash करें जब आप बालों में कंगा करें तो ज़्यादे जटके से कंगा ना करें क्योंकि उससे बाल बहुत जल्दी चूट जाते हैं आप नीचे से कंगा करना शुरू करें बालों में और धीरे धीरे आप उपर की तरफ जाएं जिससे आपकी जड़ों पर जादे जोर ना पड़े अगर आप बालों को hair dryyer से dry करते हैं तो ध्यान रखें कि आप hair dryyer में nozzle ज़रूर से लगाएं बालों को ज़्यादे खींचे ना और ज़्यादे गीलो बालों में आप hair dryyer यूज़ ना करें ऐपने बालों को हर महीने आप trim ज़रूर कराएं थोड़ा थोड़ा नीचे से trim कराएं जिसे कि आपके split ends ना आएं जग अगर बालों में split ends होते हैं तो उसे आपके बाल बहुत ही ज़ाझा unhealthy लगते हैं तो आप बालों को hair trim कराते रहें अपने खाने पर जादे ध्यान रखें, आप vegetables जरूर जरूर खाएं, हर color की vegetables खाएं, और हर तरह की डाल खाएं, डाल बालों के लिए बहुत ही जादे healthy होती है, nuts खाएं breakfast में, जितने जादे आप nuts खाएंगे उतने ही अच्छी quality के आपके बाल होंगे, आप अपने कंगे को हफते में दो बार जरूर अच्छे से wash करें, जब साफ कंगे से अपने बालों को कंगा करेंगे, तो बालों में खुश्बू बरकरार रहेगी और आपके बाल खराब नहीं होंगे, जब आप रात में सोएं तो आप बालों को खोल करके ना सोएं, उनको बांद करके सोएं, और अपने तक्ये क को आप सिल्क का पिलो उस पर डालें तो उसे आपके बाल नहीं तूटेंगे आप इन साई टिप्स को यूज करें और मेरे चैनल पर जरूर जरूर कामेंट करें और प्लीज मेरे चैनल पर सबस्क्राइब करें